अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लेगे तो प्लीज दो लाइक शेर और टो सब्सक्राब में चैनल जीरा राइस को 20-30 मिनिट तक भिंगो कर रखेंगे जीरा राइस बनाने के लिए हमें चाहिए दो तेश पत्ता तीन पीस ग्रीन चिल्ली त्री स्पून जीरा दो स्मोल पीस दाल जीनी दल दस गोल मुरिश और एक जाई फल गर्म मसाला को अभी हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे जैसा कि हमने एक ग्लास राइस लिया था तो हम अभी देड़ ग्लास वाटर रेट कर लेंगे अब हम पेसर कुकर में दो फूल स्पून गी लेंगे और घी को अच्छे से गर्म होने के लिए देंगे गी गर्म होने के बाद उसमें डाल देंगे एक तेश पत्ता ग दोल मरीज, जीरा, गरम मसाला, ग्रीन चिल्ली और इसे अच्छे से फ्राइ कर लेंगे मसाला अच्छे से फ्राइ होने के बाद जैसे कि हम इसमें गी से फ्राइ के हैं अब अगर चाहें तो इसमें रिफाइन ओल भी एड़ करके मसाला अच्छे से फ्राइ हो जाने के बाद अब हम इसमें राइस एट कर देंगे और राइस को अच्छे से फ्राइ कर लेंगे सभी मसाला के सथ जब राइस अच्छे से फ्राइ हो जाएगा तो हम इसमें एट कर देंगे वाटर को अच्छे से राइस के साथ मिक्स कर फिर हम पेसर कुकर का केप लगा कर उसको पेसर कुकर को कौवर करके एक स्टीम मानने के लिए छोड़ देंगे जब एक स्टीम हो जाए तो हम कौवर को खुल कर देखेंगे हमारा जीरा रैस बनकर रेडी है